अस्सलाम वालेकुम ऑल, welcome to the माशाल्लाह ज़ायका। आज हम बनाएंगे मटर पनीर की सब्ज़ी। तो देखिए कितनी डिलीशियस दिख रही है। तो इसे कैसे बनाते हैं चलिए देख लेते हैं। तो हम एक पैन लेंगे, कढ़ाई आपके पास जो भी हो आप वो लीजिए। इसमें हम डालेंगे वन टेबलस्पून भर के प्योर घी और इसमें हम डालेंगे टू टेबलस्पून ऑयल। घी भी डालेंगे तो उससे टेस्ट अच्छा आता है सब्ज़ी का। हाफ़ टेबल स्पून मैंने इसमें डाला है ज़ीरा। अब इसको हम अच्छे से सौटे कर लेंगे। ज़ीरा अच्छे से चटक जाएगा तो हम इसमें अपने ये है मेरे पास टू मीडियम प्याज और पाँच से छः ग्रीन चिलीज़ को मैंने अच्छे से ग्राइंडर में पीस लिया था, इसका पेस्ट बना लिया था। तो प्याज और मिर्ची का पेस्ट ये हम तेल में डाल के उसको अच्छे से सौटे कर लेंगे जब तक तेल इसका रिलीज़ नहीं हो जाता, दो मिनट के लिए। फिर उसमें हम डालेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। वन टेबल स्पून डाला है मैंने ये। अब इसको अच्छे से सौटे कर लेंगे। इसको भी हम अच्छे से सौटे करेंगे ताकि इसका कच्चापन चले जाए। अब ये मैंने डाले हैं चार मीडियम साइज़ के टमाटो डाले हैं मैंने इसमें, इसकी प्यूरी डाली है। इसको भी मैंने ग्राइंडर में अच्छे से ग्राइंड कर लिया था। अब इनको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इसको भी हम एक, एक मिनट तक चलाएंगे जब तक तेल इसका रिलीज़ नहीं हो जाता। फिर हम इसमें डालेंगे अपने मसाले। तो मैंने
One tablespoon salt,
one and half tablespoon red chilli powder and half tablespoon मैंने इसमें डाला है टर्मरिक और हाफ वन टेबल स्पून मैंने इसमें डाला है कोरिएंडर पाउडर, धनिया पाउडर। अब इसको अच्छे से चलाएंगे, मिक्स कर लेंगे सारे मसाले हम। हमारे मसाले जब तक अच्छे से इसमें मिक्स होते हैं और हमारे प्याज वगैरह अच्छा सा भुन जाता है, जब तक हम एक दूसरे पैन चढ़ाएंगे, उसमें थोड़ा सा घी डालेंगे और हमारा जो पनीर है उसको थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। उसको बहुत जलाना नहीं है, बस लाइट ब्राउन आने तक उसको हमें इसको सौटे कर लेना है।
जब तक ये सौटे होता है हम अपना मसाला भी देखते रहेंगे साथ साथ और उसको भी चलाते रहेंगे ताकि वो नीचे से जले ना। तो ये हमारा मसाला अच्छे से भुन गया है। तो अच्छा सा अब हम इसमें दो चम्मच करीब पानी डालेंगे ताकि मसाला हमारा नीचे से लगे ना और पक जाए। और जो हमारा पनीर था उसको हमने रोस्ट कर लिया था, अच्छे से फ्राई कर लिया था। अब उसको हम इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे अपने मसाले में। तो मसाले में अच्छे से एक मिनट तक इसको भूनेंगे। और ये है फ्रोज़न मटर, एक कप मैंने फ्रोज़न मटर लिया है, ये भी मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक दो मिनट के लिए ऐसे ही इसको चलाएंगे बिना पानी डाले।
देखिए, तेल रिलीज़ होने लगा है, मसाला हमारा अच्छे से पकने लगा है। तो अब हम इसमें डालेंगे डेढ़ कप पानी। तो मैंने इसमें एक कप और अंडा हाफ़ कप मैंने इसमें पानी डाला था। अब मैंने इसको ढक के कम से कम पाँच मिनट के लिए कुक किया है, जब तक तेल हमारा ऊपर ना आ जाए। देखिए, अब तेल ऊपर आ गया है तो हमारी सब्ज़ी जो है हमारी अच्छे से बन के रेडी हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से मसाले। तो मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा मैगी मसाला, मीन्स एक चम्मच करीब मैंने मैगी मसाला डाला है। हाफ़ टेबल स्पून मैंने इसमें डाला है गरम मसाला। और मैंने इसमें थोड़ा सा मेरे पास पनीर मसाला था, तंदूरी पनीर मसाला, मैंने वो भी ऐड किया है। ऑप्शनल है, आपके पास हो तो डालिएगा वरना स्किप कर दीजिएगा। तो ये हमारा सब कुछ अच्छे से रेडी हो गया है। अब हम इसके ऊपर कोरिएंडर डालेंगे। इसको एक मिनट के लिए गैस पे ही रखेंगे, फिर उसके बाद हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तो बन के तैयार है हमारा मटर पनीर की सब्ज़ी। तो अब हम इसको डिश आउट कर लेते हैं। तो देखिए हमारी मटर पनीर की सब्ज़ी बन के तैयार है। जैसे हमारी शादियों में बनती है, सेम वही टेस्ट और वैसे ही बनी थी, बहुत ही यम बनी थी। आप भी एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा मटर पनीर की सब्ज़ी। इसको आप चपाती के साथ और पूरी के साथ खा सकते हैं। मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब।